बागवान साथियों नमस्कार, मैं Dimple Panjta, ex member board of management doctor Y S Parmar university Solan, president Himalayan NGO. आज मैं आप लोगों के बीच मेरे जो हायर एल्टीट्यूड वाला ऑर्चर्ड है, लगभग 7100, 7200 के आसपास, वहाँ से लाइव आपसे जुड़ा हूँ। कुछ वेराइटीज़ की परफॉर्मेंस मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। ये रेड कान है, काफ़ी अच्छा साइज इस बार देखने को मिल रहा है। इवन अगर मैं यहाँ पे रेड गोल्डन की भी बात करूँ तो मुझे लगता है कि मीडियम स्मॉल तक बहुत सारे फ्रूट ऐसे जो रेड गोल्डन के भी पहुँच चुके हैं। और यहाँ पर मैं आपको रॉयल दिखाना चाहूँगा। यहाँ का बीच बीच में कहीं कहीं कुछ लीव इन्फेक्टेड हो चुकी है, मगर इसके साथ साथ अगर हम बाकी लीव्स को देखेंगे अभी तक काफ़ी अच्छी है। हल्का हल्का इन्फेक्शन आना ज़रूर शुरू हो गया है और हमें अपने बगीचे का ध्यान रखना पड़ेगा कि इन्फेक्टेड ना हो। मैं अगर यहाँ पर अपने सराउंड में देख रहा हूँ तो लगभग बहुत सारे फार्मर ऐसे हैं जिनके 70-80% तक लीफ फॉल हो चुका है या फॉल होने वाला है। तो अगर हम देखेंगे तो हाइट में इस बार ड्रॉट की वजह से जो साइज़ है वो बहुत ही शानदार बना हुआ है। आप कोई भी फ्रूट चेक कीजिए, लार्ज मीडियम से नीचे मुझे नहीं लग रहा कि इस साल अभी यहाँ पर हार्वेस्टिंग लगभग 15 सितंबर के आसपास होनी है। हो सकता है कि इस साल जल्दी भी करे ड्यू टू ओवर साइजिंग ना हो। तो हम देख रहे हैं तो साइज बहुत अच्छा आ रहा है यहाँ पे। किसी भी फ्रूट को अगर हम चेक करेंगे, इवन यहाँ पर कुछ तो मुझे लगता है कि सुपर लार्ज भी बन चुके हैं। कलर भी काफ़ी अच्छा आने लग गया है ऑर्चर्ड में। और अगर हम शेप की बात करें, पीजीआर का यहाँ इफेक्ट आपको साफ-साफ दिखेगा क्योंकि हायर एल्टीट्यूड है और अच्छा फ्रूट बन रहा है। कुछ यहाँ पे मैं आपको हेपके की परफॉर्मेंस भी दिखाना चाहूँगा कि इकहत्तर बहत्तर सौ फीट पे कैसा हेपके परफॉर्म कर रहा है। आप देखिए, बहुत अच्छा साइज, यूनिफॉर्म, कलर बहुत अच्छा आ चुका है हेपके के अंदर अगर मैं देख रहा हूँ।
ये रॉयल देखिए काफ़ी अच्छा साइज़ है। और मुझे लग रहा है कि अगर 15 सितंबर के आसपास हमने तोड़े तो इसमें मुझे नहीं लगता कि छोटा एप्पल कोई आएगा। हो गया सारी सारा सामान आ गया। चलो, शेप बहुत अच्छी है इस साल। और मैं अगर देख पा रहा हूं कि जो ऑर्चर्ड में अगर इन्फेक्शन की बात करूं, मुझे लग रहा है कि 2 से 3% तक हल्का सा इन्फेक्शन आ चुका है, क्योंकि चारों ओर से जितने भी ऑर्चर्ड है, बगीचे है, उसमें काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्टेड हो चुके हैं ऑर्चर्ड। तो अपने बगीचों का आप ध्यान रखें, टाइम से स्प्रे करें और सही स्प्रे करें। ऐसा ना हो कि इस साल सीज़न थोड़ा लेट है और आप लोग लीफ की वजह से पछताना पड़े आप लोगों को। साइज़ बहुत अच्छा है हाइट्स में इस बार, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं लगे। और मुझे लग रहा है कि काफ़ी सालों के बाद हमने इतना अच्छा यूनिफॉर्मिटी देखी साइज़ को लेके। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे एक दो वैरायटी और दिखाना चाहूँगा, ऐसा नहीं है कलर तो खैर ये देखिए कुछ एक यहाँ पे मैंने रेड ब्लॉक्स भी लगाया था ट्रायल के लिए। तो आप देखिए रेड ब्लॉक्स का साइज और कलर। ये हमारा एक झिरीदार पौधा है यहाँ पर, जिस एप्पल की बात मैं हमेशा करता आ रहा हूँ आपसे कि एक नई न्यूज़। ये देखिए आप डिफरेंस देख सकते हैं कि कितना ग्रीन है और पीछे वाला कितना ग्रीन है एप्पल यहाँ पे। और ये देखिए म्यूटेशन, तो इसमें लगभग 80% कलर आ चुका है और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस इसकी साल दर साल हो रही है। इसको हम पेटेंट कराने की और इस साल प्रोसेस को करेंगे आगे का। आप देख सकते हैं कि कितना फ़र्क है इस एप्पल में। ये देखिए सेम पौधे में अभी कलर किस टाइप का है और एक बड यहाँ पर एक ऐसा है जिसमें कि इतना अच्छा म्यूटेशन हुआ है। आप भी अपने बगीचों में चेक करें, कोई ऐसी म्यूटेशन होगी तो एक न्यू वैरायटी का रूप ले सकती है वो। आप ज़रूर मॉनिटर करें इन चीज़ों को। ये हमारे रॉयल काफ़ी अच्छा साइज, अभी लगभग एक महीना है हार्वेस्टिंग के लिए यहाँ पर।
आप इमेजिन कर सकते हैं कि एक महीने के बाद एप्पल का साइज़ क्या हो जाएगा। यहाँ पे शेप बहुत ही अच्छी है इस साल।